पार्टी लगाकतार कभी धर्म के नाम पर, कभी जातियों के बीच में नफरत फिलाने का काम कर रहे हैं आज मैं मर्जापुर में शिविर करके आया हूँ और इन शिवरों के माद्यम से हम अपनी पार्टी के कारकरता निताओं को इस बात को जरूर बताते हैं कि आने वाले समय में किस तरह का संकट है और अगर इस संकट से नहीं बचाया तो हमारे लोग तंत को खत्रा पैदा हो जाएगा हम समाजवादियों की पहचानने हमारा बिवहार, हमारा रास्ता जो है वो सेकुलर है हम जहां सोसिलिस्ट हैं, वहीं हम सेकुलर भी है और सोसिलिस्ट होना और उस रास्ते पे चलना कितना कटिन काम है और उसी तरीके से कमिनल होना बहुत आसान है लेकिन अपने देश की संस्किती और सेकुलरिजम के रास्ते पे चलना मुश्किल है इसलिए हम समाजवादियों के सामने चुनौती जरूर है लेकिन जहां हम अपने सिध्धानतों पर चलना है डाक्टर भीमरा मेटगर जी का सिध्धानत डाक्टर रामनोर लुया जी का रास्ता दिखाया है वो उन पर चल करके लोग तंत्रों बचा करके अपने समाजवादी सिध्धानत को बचा करके और हमारे देश की जो पैचान है स्रेकुलर समाज उसको बचा करके आगे एक बहुत अच्छा समाज और देश उत्तपदिस बनाने के लिए समाजवादी पार्टी लगातार काम करती रहेगी आज सक जो भादी जन्ता पार्टी ने फैसे लिये हैं उससे हमारी अर्थ वबस्ता को नुक्सान हुआ है भारत के लोगों का नुक्सान हुआ है कहां भारत को पांच ट्रिलियन डॉलर एकॉनिमी का सपना दिखाने वाली बारती जन्ता पार्टी इस बजट में एक बार फाइव ट्रिलियन की बात नहीं कही जन्होंने कहा कि हम वो रास्ता पना रहे हैं जिससे भारत के फाइव ट्रिलियन डॉलर एकॉनिमी हो जाएगी उन्होंने अपने राश्पती जी के अविभाशन में भी एक वार 5 ट्रिलियन डॉलर की एकॉनमी का रास्ता नहीं बताया और भही उत्तपदेश की सरकार कहती थी अगर दिल्ली की सरकार 5 ट्रिलियन डॉलर की एकॉनमी के सपना देखना है तो उत्तप अदेश की सरकार भी वन टिलियन डॉलर की एकॉनमी बनाएगी जिस तरीके से नोट बंदी के बाद पूरी अर्थ ववस्ता चौपट हो गई और जिस तरीके से जी एस्टी लागू किया गया बिना तैयारी के जिन कानूनों का सर्ली करन होना था जिन कानूनों से हमारी अर्थ ववथा को और वेपारियों को सहलियत बिलनी थी इतने बड़े पेमाने पर सनसोधन होने के बाद भी हमारे वेपारी निरास है हमारे वेपार करने वाले लोग दुखी हैं और उसके बाद जिस तरीके से अर्थ वेवस्ता को कोबिट के समय पे सामना करना पड़ा है हमारी अर्थ ववस्ता को चौपट करने का काम भारती जन्ता पार्टी के गलत फैसलों से हुआ है जहां किसान हमारे तीनों बिलों को लेकर के धर्णे पर बैठे हैं समाजवादी पार्टी का मानना है पहले दिन भी और आज भी वही बात हम कहते हैं जिस समय ये कानून लागू हो जाएंगे हमारे किसानों के बीच में इन कानूनों से काम होने लगेगा तो ये हमारे किसानों के लिए डेथ वारेंट साबित होगा तीनों कानून समाजवादी पार्टी बिरोध पहले भी करती थी और आज भी बिरोध करती है और मैं यह जानना चाहता हूं भादे जंदा पार्टी के लोगों से कि अभी एक साल या सबा साल के लिए कानून आगे बढ़ा दिया कि लागू नहीं होगा जो चीज आज खराब है वो एक साल या तीन साल के बाद कैसे अच्छी हो सकती है यह तो भादे जंदा पार्टी के लोगी बता सकते है और हम जानना चाहते हैं कि जो कानून किसानों को नहीं पसंद आखिरकार वो कानून किसानों पर क्यों थोपे जा रहे हैं जो infrastructure की बात हो रही थी मंडी में के हम मंडी में पैसा लगाएंगे उत्तपदेश में जितनी मंडिया समाजवाजी सकार में बननी थी आज सब मंडिया ठप हैं कोई काम नहीं हो रहा यही एक्सप्रेस वे जो बनना आगे आ रहा था लखनों से हमारे पुर्वांचल के लाके के लिए उसमें भी जो मंडिया बननी थी बलिया में गाजीपुर में आजमगर में सुल्तानपुर में या अमेठी में या लखनों में कोई मंडी नहीं बनाई जा रही है अगर मंडिया नहीं होगी कोई इस्थान नहीं होगा तो ये भार्दी जन्ता पार्टी के लोग बताएं कि MSP आकिरकार किसानों को कहां मिलेगी अगर MSP देना भी चाहते हैं तो भार्दी जन्ता पार्टी के लोग वो स्थान बताएं जहां MSP मिलेगी वैसे तो भादे जंदा पार्टी के लोग मिस्ट कॉल की परंपरा बहुत निभाते हैं जब उन्हें सरस बनाना होता है तो वो कहते हैं कि हाँ फोन करिए मिस्ट कॉल दीजिए हम आपको सरस बना देंगे हम उन्हीं से कहना चाहते हैं कि कम से कम किसानों के लिए वो मिश्ट कॉल नमबर जारी करें जिसमें उन्हें MSP मिल जाएगी और वो MSP जिसमें उनकी आए दोगुनी हो जाएगी इधर लगातार जिस तरीके से रत्वस्ता गरी है उससे काम, नौकरी और रोजगार चिन गए है इन्वेस्टमेंट के नाम पर नजाने कितने M.O.E.U. किये गए पांच लाग करोड के M.O.E.U. अभी तक इन्वेस्टमेंट नहीं आया है डिफेंस कॉरिडर का सपना दिखाए गया डिफेंस कॉरिडर नहीं बन पाया और अगर काम रोजगार देना है तो कहीं न कहीं सरकार को अपने फैसलों पें बदलाव लाना पड़ेगा इदर हर चीज महंगी हो रही है डीजल पैट्रॉल और रसोई गेस के सिलिंडर किसी ने सोचा नहीं था कि डीजल पैट्रॉल की देश के अंदर कीमत सो रुपए के पास पहुंच जाएगी हो गई तो आखिरकार डीजल पैट्रॉल का जो मुनाफ़ा आ रहा है जो कीमत बढ़ने के बाद मुनाफ़ा आ रहा है वो आखिरकार मुनाफ़ा जा खाँ रहा है इभाद जन्ता पार्टी को बताना चाहिए सरकारे उनकी है कि जो जनता से वसूला जा रहा है पैसा वो किस रूप में किस जगे खटा हो रहा है और आखिर का मुनाफ़ा का रास्ता कहा है कहां तक खतम होता है इसलिए समाजवादी पार्टी लगातार जनता के बीच में है किसान के आंदोलन में नजाने कितने हमारे समाजवादी उस साथियों पे जूटे मुगदमे लगे हैं नजाने कितनों को जब कभी भी किसान यात्रा निकाली होगी कारकाम हुए होंगे देश में शायदी कोई पॉलिटिकल पार्टी हुई होगी जिसके उपर इतने मुगदमे होंगे समाजवादी पार्टी लगाता संघर्स कर रही है और आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी को हटाएगी और लगातार उनके जूटे वादे कियो जनता को याद दिलाएंगे भारती जनता पार्टी का सबसे प्रिये जहां सोचाले है वहीं मां गंगा कभी आशीवाल लेने के लिए उन्होंने ना जाने क्या क्या कहा कि गंगा की सफाई हो जाएगी आज लगातार ना ले जा रहे हैं लगातार जो पेरामीटर्स हैं जिन से पॉलिशन ना पा जाता है चाहे वो डिसॉल अक्सिजन हो चाहे बियोडी हो चाहे सीओडी हो और चाहे उसके अंदर जो वैक्टिरियाज है उसकी मातरा बढ़ती चली जा रही है और पूरे जहां जहां से गंगा निकली है अभी तक सफाई का कोई इंतजाम नहीं हुआ और जहां गंगा में जो नदियां जुड रही है वो नदियों के भी कोई सफाई नहीं हो रही चाहे वो यमना हो चाहे अन्य नदियां देश की जो जुड़ जाती हैं बाद में जाकर के गंगा में इतना बड़ा धोका जो मा गंगा को दे सकते हैं वो अर्थ विवस्ता के नाम पर पूरी भारत की जंता को धोका दे रहें इसलिए समाजवादी साथियों ने फैसा लिया है लगातार काम करेंगे और आने वाले समय में 2022 में सरकार समाजवादीयों के भोगी आप अगर उनके विधान सबा के भाशर सुन लेंगे पूरे देश के तिहास में और इस डेमोक्राइसी में और खासकर उत्ता प्रदेश की जो विधान सबा के परंपराएं रही हैं उसमें अन पार्लेमेंटरी वर्ड्स अगर सबसे ज़्याद है किसी ने इस्तिमाल किये होंगे तो वो भारती जन्ता पार्टी के मुख्यमंत्री हैं और वो मुख्यमंत्री हैं जिन्हों ने अपने मुख्यमें भी बापिस ली हैं अगर आपने सच दिखा दिया तो ठोक दिये जाओगे मैं बनारस के अपने पत्गास हाथियों से कहूँगा इतिहास के पन्ने पलटिये आप और इस देश में एक रिस्ट इंडिया कमपनी आई थी हम लोगों ने जाना ही नहीं होगा एक कानून कहीं पास हुआ और वो सरकार बन गई इस्ट इंडिया कमपनी जो कमपनी थी एक कानून से वो सरकार बन गई और हमारी सरकार जो है वो पता नहीं क्यों कमपनी बनने के रास्ते पे जा रही है समाजवादी पार्टी के अकेले एक आंदोलन में जो किसान अंदोलन था लगातार अभी भी चल ला है उसमें दस हजार हमारे कारकरताओं पर मुगद्बे दर्ज है और आपको तो यह सवाल नहीं पूछना चीए इसलिए कि यहां बनारस में किस बहरेमी से हमारे कारकरताओं पर लाठी चली है मुझे खुशी इस बात की कि पुलिस के लोग उन्हें लाठी मारते रहे लेकिन किसान का नारा और नौजवान का नारा उन्होंने नहीं छोड़ा और समाजवादी पार्टी को और मजबूत करने के लिए दूसगनी उर्जा से और दूगने जोड़ से जुट गए हैं और हम तो